गुड मोदी केयर मॉर्निंग दोस्तों। आज मैं आप सभी के सामने एक टॉपिक लेकर आई हूँ कि हम अपना loyalty coupon या कोई भी कूपन जो हमारा कंपनी के ऑफर से जनरेट होता है हमारे आईडी पर, उसे हम कैसे चेक कर सकते हैं। नॉर्मली कई लोगों को होता है कि कूपन देखना नहीं आ पाता कि हम कूपन अपना कैसे चेक करें कि वो जनरेट हुआ है या नहीं। तो आज मैं अपने इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि आप वेबसाइट के थ्रू अपना कूपन कैसे चेक कर सकते हैं और रिडीम भी उसे करा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरी स्क्रीन दिख रही होगी। मैंने अपना स्क्रीन ऑन किया और स्क्रीन पर मैंने मोदी केयर की वेबसाइट ऑन की है। मोदी केयर की वेबसाइट खोलने के लिए आपको Modi care dot com type करना है तो मोदी केयर का ये होम पेज ओपन हो जाता है। फिर यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले अपना लॉगिन करना है, ठीक है। जिस भी आईडी का आपको चेक करना है, अगर आपकी आईडी अब आपका आपको अपने एमसीए नंबर से लॉगिन करना है, मैं यहाँ तो सबसे पहले आपको अपना एमसीए नंबर टाइप करना है, पासवर्ड डालना है और उसके बाद जो न्यूमेरिकल डिजिट आता है उसको ऐड करके यहाँ पर लिखना है और आपका यहाँ से लॉगिन हो जाता है। आफ्टर लॉगिन, आपको लॉगिन होने के बाद आपको अपने ये थ्री हॉरिजॉन्टल लाइन आपके left hand side upper corner पे जो दिख रही हैं इस पर जाना है, ठीक है। इसमें जैसे आप नॉर्मल ऑर्डर करते हैं उसी तरह ऑर्डर में जाना है, फिर बिलिंग पर क्लिक करना है और बिलिंग पर क्लिक करने के बाद आपको अपना शिपिंग एड्रेस, आपका आधार कार्ड का एड्रेस सेम है तो एज it is रहेगा। यहाँ पर कोरियर मोड सिलेक्ट करना है और कोरियर मोड सिलेक्ट करने के बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन पर जाएंगे। नेक्स्ट ऑप्शन पर जाने के बाद आप कोई भी प्रोडक्ट, कुछ भी प्रोडक्ट सिलेक्ट करके आप अपने कूपन को चेक करने के लिए, जस्ट मैं कूपन को चेक करने के लिए बता रही हूँ कि ये कैसे कर सकते हैं। मैंने एक जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन ये मैंने दो आइटम ऐड कर दिए हैं इसमें, ताकि मैं कूपन को चेक कर सकूं कि कूपन जनरेट हुआ है या नहीं, ठीक है। तो ये इसके बाद हम फिर करेंगे नेक्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट ऑप्शन पर जाने के बाद आपके पास ये सपना चौहान जी का है, उनके आईडी पे जो जनरेट हुआ मैं आपको दिखाना चाहूँगी, ये उन्होंने मैंने ऐड कर दिया। अब फिर से आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर जाना है और यहाँ देखिए जहाँ पर एमसीए नंबर आता है, यहाँ पर हम लोग मोस्टली रीपर्चेज सिलेक्ट करते हैं या कोई भी ऑफ़र सिलेक्ट करते हैं, लेकिन जब आपको कूपन चेक करना है कि आपके आईडी पर कौन सा कूपन एक्टिवेट हुआ है, तो उसके लिए आपको करना है no offer go without offer, यही सिलेक्ट करना है। बाय डिफ़ॉल्ट ऑलरेडी सिलेक्टेड होता है, लेकिन फिर भी आप इसको चेक करने के लिए इस ऑफ़र को ज़रूर सिलेक्ट करें कि नो ऑफ़र सिलेक्ट करना है, कोई ऑफ़र सिलेक्ट नहीं करना है और आपको आगे बढ़ना है। फिर नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा।
नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद मोदी केयर से कंफर्मेशन आती है कि आपने कोई ऑफ़र सिलेक्ट नहीं कर किया है तो आप उसी के साथ जाना चाहते हैं, ओके, तो हम ओके कर देंगे। अब ये देखिए, जैसे ही मैंने ओके किया, जो हमारी समरी आ रही है, बिजनेस समरी आ रही है कि हमारा इतने का ऑर्डर है, बीवीज इतने हैं, वेट इतना है, और उसी के साथ में मेंशन है एडजस्ट कूपन। जब आप एडजस्ट कूपन पर क्लिक करेंगे तो देखिए आप लोगों को शो होगा कि एक लॉयल्टी प्रोग्राम का, यानी इनके सिक्स मंथ की लॉयल्टी कंप्लीट हो गई है और उसका एक कूपन जनरेट हुआ है जिसका की वैल्यू है टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइनटीन। ठीक है, अब ये आप यहाँ देख सकते हैं, ये एक्टिवेट हुआ है छः नौ इक्कीस को, टाइम दिया हुआ है, वैलिड कब तक है, ग्यारह तीस यानी नवंबर तक वैलिड है ये हमारा। ठीक है, तो ये हमारा ये कूपन यहाँ पर जनरेट है। अगर मैं इस कूपन को सिलेक्ट कर कर और अप्लाई कूपन कर देती हूँ तो ये सपना जी के पास एक ओटीपी जाता है और अगर वो ओटीपी आप यहाँ पर दे देते हैं तो ये कूपन रिडीम हो जाता है। तो आप ऐसे अपना ऑनलाइन कूपन चेक कर सकते हैं, चाहे अपनी किसी भी डाउनलाइन का उनकी हेल्प कर सकते हैं कि ऐसे कूपन आप लोग चेक कर सकते हैं, क्योंकि कई बार होता है कि पता नहीं चलता कि कूपन एक्टिव हुआ है या नहीं, और इस कई बार होता है कि हमारा कूपन भी मिस हो जाता है। तो आपके आईडी पे अगर ऐसे कूपन्स जनरेट हैं तो आप उसको चेक कर सकते हैं। कई बार ये भी बता दूं कि कंपनी में होता है कि कई बार जैसे हमारा रीपर्चेज ऑफ़र के प्रो होते हैं प्रोडक्ट्स, वो कूपन जनरेट कर देते हैं, बिकॉज जब अब प्रोडक्ट स्टॉक में नहीं होता तो जो एक रुपये का जो हमें प्रोडक्ट मिलता है वो कूपन जनरेट हो जाता है और वो हमें पता भी नहीं होता। तो हमारी आईडी पे कूपन ऑलरेडी होता है, उसको हम रिडीम करा सकते हैं, लेकिन आपको उसकी नॉलेज होना पहले ज़रूरी है, तभी आप रिडीम करा सकते हैं। तो मैंने ये इसीलिए वीडियो बनाई कि आप लोग अपने कूपन्स अपने आप चेक कर सकें और अपनी टीम में भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि सबकी हेल्प हो सके, सभी लोग अपने अपने कूपन खुद चेक करना सीख सकें। तो अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी तो इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। And thank you so much for.